सीएम के कार्यक्रम में शामिल होने जा रही बस ने बाइक को रौंदा, महिला की हुई मौत, पति बेटा घायल, भटनावर से कराहल जा रही थी बस। श्योपुर जिले के कराहल में आयोजित मुख्यमंत्री के कार्यक्रम में शामिल होने जा रही आदिवासियों से भरी बस ने shivpuri जिले के पोहरी थाना क्षेत्र के पोहरी बैराड़ मार्ग पर जरियाखेड़ा गांव के पास बाइक को रौंद दिया। इस घटना में बाइक सवार दंपति और उनका पंद्रह साल का बेटा घायल हुआ था, जिन्हें उपचार के लिए जिला चिकित्सालय लाया गया था, जहां घायल महिला ने दम तोड़ दिया है। पोहरी पुलिस ने मामले की जांच शुरू कर दी है। जानकारी के अनुसार आज सीएम डॉक्टर मोहन यादव श्योपुर जिले के कराहल में आयोजित तेंदुपत्ता बोनस राशि अंतरण कार्यक्रम में शामिल होने वाले हैं। उनके कार्यक्रम में भीड़ जुटाने के लिए shivpuri जिले से भी आदिवासियों को बसों में भरकर ले जाया गया है। इसी क्रम में आज पोहरी ब्लॉक से एक बस में आदिवासियों को भरकर कराहल ले जाया जा रहा था। इस दौरान बस ने जरियाखेड़ा गांव के पास मोड़ पर एक बाइक को रौंद दिया। इस घटना में नरवर के रहने वाले नजीर खान उम्र पैंतीस साल, उनकी पत्नी रुबीना उम्र तीस साल और बेटा साहिल उम्र पंद्रह साल घायल हुआ था। तीनों को उपचार के लिए जिला अस्पताल लाया गया था, जहां रुबीना के जिला अस्पताल पहुंचते ही मौत हो गई। इस घटना में नजीर भी गंभीर रूप से घायल हुआ है, जिसका उपचार जिला अस्पताल में जारी है। बताया गया है कि नरवर का रहने वाला नजीर अपनी पत्नी रुबीना और बेटे साहिल के साथ दो रोज पहले बैराड़ के रहने वाले अपने साड़ू के यहाँ आया हुआ था। आज नजीर पोहरी न्यायालय में किसी मामले की तारीख करने जा रहा था और इसी दौरान उसकी बाइक में बस ने टक्कर मार दी, जिससे पोहरी पुलिस ने संज्ञान में लिया और अब मामले की जांच भी शुरू कर दी है।
क्या नाम है तुम्हारा?
साहिब नरवर।
कहाँ के रहने वाले हो? कहाँ से कहाँ जा रहे थे?
बेड़ा से पोहरी आ रहे थे।
फिर
दामौली रोड पर बस लेके चली गई।
तुम काहे से थे?
बाइक से।
कितने लोग थे?
तीन लोग।
तीनों के नाम क्या क्या है?
पापा को नाम नजीर, मम्मी को नाम रुबीना।
तो बस ने टक्कर मार दी?
हाँ।
पीछे से कि सामने से?
पीछे से।
पीछे से। बस का नंबर वंबर मालूम है?
नहीं।
बस मालूम है कौन सी है?
हरे कलर की थी।
हरे कलर की। अच्छा, तो कौन ख़त्म हो गया?
मम्मी हो गई।
मम्मी ख़त्म हो गई, वहीं ख़त्म हो गई थी?
जाऊँ
अस्पताल आके। तुम भी थे?
हाँ।
पापा को चोटें आई हैं?
हाँ।
तुम तीनों को चोटें आई हैं?
हाँ।